मेरा नाम है amantrivedi. इस वीडियो में आप देख रहे हैं word power made easy by Norman Lewis की summary which is being presented by me amantrivedi, और मेरे बारे में आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अगर आप सभी लोग, अ, ने अभी तक इस सेशन की पहली वीडियो आप देख रहे हैं तो आप पुरानी वीडियो, इसके एक पहले एक वीडियो हम इसको बना चुके हैं जिसको आप यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, जिसमें हमने सेशन वन के जो वर्ड्स थे उनको कवर किया था। आज जो हमारा ये वीडियो है इसमें हम सेशन टू के वर्ड्स को कवर करने वाले हैं। देखिए, आप सभी को जिनके पास ये किताब नहीं है उन सभी से मैं ये कहूँगा अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट से या फिर अपने किसी नज़दीकी बुक स्टोर से, जहाँ पे भी हर जगह अवेलेबल है, बहुत वाइडली अवेलेबल किताब है और कुछ सौ, एक सौ बीस या एक सौ, डेढ़ सौ रुपये की ये किताब आपको आती है। ठीक है, तो आप सभी को मैं बता दूं इस किताब में होता क्या है कि आपके एटिमोलॉजी से वर्ड्स को बताया जाता है। एटिमोलॉजी यानी कि रूट वर्ड्स की के आधार पर। ठीक है, तो देखो इन वीडियोस को अगर आप देख रहे हैं तो इस किताब के साथ देखेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। अगर आपने किताब खरीद रखी है और फिर आप ये वीडियो देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि अगर सिर्फ, अ, वीडियोस देखेंगे और किताब ही नहीं होगी तो रेफरेंस पॉइंट क्या होगा आपके पास ना, रेफरेंस पॉइंट नहीं होगा। तो सौ डेढ़ सौ रुपये की किताब है, इतना इन्वेस्ट करना वर्थ है। आप करीब डेढ़ सौ रुपये इसमें प्रिंट है और इसके आसपास एक सौ बीस की मिल जाती है ये किताब। तो अगर आपने अभी तक ये किताब नहीं खरीदी है तो किताब खरीद लो सबसे पहले। ठीक है, क्या करना है, अमेजॉन पे जाना है, word power made easy by Norman Lewis, यही कवर पेज मिलेगा आपको, ये किताब आप खरीद लीजिएगा। उसके बाद आप इसको वीडियोस को तो देख देखते रहिए और साथ ही साथ अपने नोट्स भी बनाते चलिएगा, क्योंकि इस किताब के बाद आपके पास करीब करीब दो हज़ार वर्ड्स की vocabulary तैयार हो जाएगी। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा था कि इसमें देखिए होता क्या है, तीन सेशन होते हैं। जैसे एक पहला सेशन जो है, इन्होंने पहला पार्ट स्टार्ट करते हैं, उसमें लिखते हैं कि आपके how to talk about personality types. तो जो हम लोग ये वीडियोस देख रहे हैं इसमें हम बात कर रहे हैं how to talk about personality types. ठीक है, यानी कि बेसिकली हम इस, इन, इस वीडियो में किसकी बात कर रहे हैं, अबाउट पर्सनैलिटी टाइप्स। तो पर्सनैलिटी टाइप्स पे जो वीडियो हो, जो आपके सेशन होते हैं वो टोटल तीन सेशन होंगे। ठीक है, तो ये सेशन वन से लेकर तीन तक आपके ऑलमोस्ट सेम सिमिलर वर्ड्स आपको चलते हैं। पहले सेशन में आपने कुछ शब्द देखे, फिर उसके बाद दूसरे सेशन में आप कुछ शब्द देखते हैं और तीसरे सेशन में आप कुछ शब्द देखेंगे। तो उसके बाद आप पूरे पर्सनैलिटी टाइप से जितने भी शब्द होते हैं उनको आप लोग कवर कर पाते हैं। इस तरीके से इसमें टोटल आपके, अ, करीब, अ, दो पार्ट्स में है, इसके टोटल में, टोटल मिला के करीब बयालीस सेशन आपको मिलते हैं इस किताब में, और बयालीस सेशंस के बाद आप पूरी किताब कवर कर लेते हैं। ठीक है, तो फोर्टी, अ, फोर्टी टू नहीं, फोर्टी सेवन सेशंस मिलते हैं और जिसमें सत्रह करीब आपके, अ, पूरे पार्ट होते हैं। ठीक है, तो स-, सोलह सत्रह पार्ट्स हैं, उसके बाद सोलह हर में आपके तीन सेशन रहते हैं, तो फोर्टी टू, फोर्टी एट आपके सेशन आपको मिलेंगे। करेक्ट। तो आज का जो वीडियो है ये सेशन टू पर है, जिसमें हम बात करेंगे इसी पर्सनैलिटी टाइप्स के आगे के पार्ट के बारे में। ठीक है, तो इस वीडियो को प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरे बारे में आप यहां पर जानकारी ले सकते हैं। आज के सेशन को शुरू करते हैं। Before we start the session, इसमें देखिए आपको मैं बता दूं आज का जो इसमें पहला पार्ट इन्होंने दिया होता है वो दिया होगा ईगो का, ठीक है। अब ईगो का मतलब मैंने आप लोगों को कल बताया था, ईगो का मतलब हो गया प्राइड। किसी को जैसे सेल्फ प्राइड है, अपने ऊपर घमंड है, थोड़ा उस सेंस में आता है ईगो। कई बार निगेटिव सेंस में ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि do not let your ego come in mid. आप किसी से बात करने के लिए अपने ईगो को बीच में मत लाने दीजिए, यानी कि आपका ईगो बीच में नहीं आना चाहिए, आपका जो सेल्फ प्राइड है वो बीच में नहीं आना चाहिए, your sense of your own value जो है वो बीच में नहीं आना चाहिए, मैंने आपको बताया था। इसके बाद मैंने आपको दो शब्द आपको कल कराए थे। देखो इन सभी के मीनिंग जो हैं वो मैंने कल आपको करवा दिए हैं, तो जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों को मैं बता दूं, पुराना वीडियो आप आई बटन में जाके क्लिक करके देख लीजिएगा, जिसमें मैंने बाकी शब्दों को करा दिया है। तो ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट मैंने आपको बताया था। ईगोइस्ट और ईगोटिस्ट जो है दोनों ही सेम रूट वर्ड ईगो पे बनते हैं, बस फर्क इतना आप समझ लो कि ईगोइस्ट जो होता है वो भी अपने आप को बहुत कुछ समझता है, लेकिन वो उतना बोलता नहीं है। लेकिन ईगोटिस्ट में टी आया है, टी फॉर टॉक समझ लीजिए, इसका मतलब ही speaks too much about himself, ठीक है। इसके बाद हमने बात करी थी ईगोसेंट्रिक की, तो ईगोसेंट्रिक आपका इस तरीके का होता है, वो thinks like he is the centre of universe, जैसे कि you are an extreme important, ठीक है। तो egocentric is the extreme important, extreme form of egoist, ये एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ इगोइस्ट हो गया। This is the extreme form of egoist, यानी कि ये अपने आप को बहुत अधिक इंपॉर्टेंट समझता है और सोचता है कि वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से ईगोमेनियाक, इसमें वर्ड आया आपका मेनिया, मेनिया मतलब हो गया मॉर्बिड ऑब्सेशन। ये सारे शब्द मैंने कल करवा दिए थे, तो कल वाला वीडियो आप सभी लोगों ने शायद देखा होगा, ठीक है। मेनिया मतलब होता है मॉर्बिड ऑब्सेशन, मॉर्बिड ऑब्सेशन मतलब हुआ किसी चीज के लिए पागलपन, मतलब क्या हुआ, किसी चीज के लिए पागलपन को हम कहते हैं मॉर्बिड ऑब्सेशन। तो ईगोमेनियाक मतलब हो गया जिसको अपने आप को लेकर पागलपन है, who has lot of interest in himself, जो अपने आप को लेकर बहुत कुछ समझता है। इसी तरीके से इसी पूरे कंसेप्ट को हमने कहा ईगोइज्म। ईगोइज्म आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाता है कि इसी जो अपने आप को ज़्यादा समझने का जो कंसेप्ट है इसे हम क्या कह देते हैं, ईगोइज्म, ठीक है। तो ईगोइज्म का मतलब क्या हुआ, the fact of thinking that you are better और more important than anyone else, यानी कि ये सोचने, ये, ये विचार कि आप किसी अन्य व्यक्ति से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसी तरीके से ईगोसेंट्रिक हम देख चुके हैं और ईगोमेनियाक, ईगोमेनियाक मतलब भी बता दिया मैंने आपको। तो ये सारे शब्द हमने कल की क्लास में कवर कर लिए थे। आज की क्लास के लिए आगे बढ़ते हैं और अगला वर्ड हम देखते हैं, that is alter. Alter का मतलब मैंने आप लोगों को कल बताया था क्या होता है। ऑल्टर का मतलब हो जाता है अदर। ऑल्टर का मीनिंग क्या हुआ, अदर, यानी कि अन्य, ठीक। अब इससे देखिए कौन कौन से शब्द बनते हैं। पहला बना ऑल्टरेशन, फिर alternative, alternate, altruistic, altruism, alter ego या फिर ऑल्टरकेशन। इन तभी सभी शब्दों का मीनिंग हम लोग आज की क्लास में अभी आगे देखेंगे और उसके बाद इन्हें कवर करते हैं, ठीक है। तो पहला वर्ड हमें मिलता है जो आपका ऑल्टर से, that is alter. Alter का मतलब मैंने आपको बताया अदर, ये आपका रूट वर्ड है, ठीक। ये ऑल्टर जो है ये आपका रूट वर्ड है। रूट वर्ड यानी कि जो रूट वर्ड क्या होता है, रूट वर्ड अगर किसी अन्य इस रूट वर्ड के साथ कोई भी सफिक्स या फिर प्रीफिक्स लगेगा तो उसके मीनिंग को चेंज करता है, उसके मीनिंग को थोड़ा सा मॉडिफाई करता है। इसी से ऑल्टर से ही पहला शब्द आपका बना ऑल्ट्रिज्म, ठीक है, शब्द बना ऑल्ट्रिज्म। ऑल्ट्रिज्म का मतलब क्या हुआ? ऑल्ट्रिज्म का मतलब हो जाता है philosophy of putting another's welfare above one's own, यानी कि वह व्यक्ति जो अपने दूसरे व्यक्ति को अपने ऊपर रखता है, यानी कि दूसरे के, the fact of caring about the needs and happiness of other people more than your own, यानी कि आप दूसरे की वेलफेयर को, दूसरे की भावनाओं को, दूसरे की खुशियों को अपने से ऊपर रखते हैं, उसे हम कहते हैं ऑल्ट्रिज्म। इस, इस, इस पूरे जो कॉन्सेप्ट है इसे हम क्या कहते हैं? ऑल्ट्रिज्म। जिस भी शब्द में आपके I S M आपका प्रीफिक्स होता है, सफिक्स होता है, उसे हम कहते हैं, वो शब्द आपका हमेशा एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। कौन सा नाउन होता है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। तो ऑल्ट्रिज्म किसे कहा? ऑल्ट्रिज्म हो गया ये विचार, ये फिलॉसफी कि आप किसी अन्य व्यक्ति को, किसी दूसरे के वेलफेयर को अपने से ऊपर रखते हैं। तो अनदर यानी कि ऑल्टर मतलब हुआ अदर, तो ऑल्ट्रिज्म मतलब हो गया दूसरे के वेलफेयर को अपने से ऊपर रखना। सिनोनिम आपके क्या हो जाएंगे? चैरिटी और क्लीमेंसी। एंटोनिम आपका हो जाएगा ग्रीड या फिर सेल्फिशनेस, ठीक है। ये दो आपके एंटोनिम हो गए और ये आपके सिनोनिम हो गए। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा some may choose to work with vulnerable elderly people out of altruism, यानी कि कुछ लोग चूज कर सकते हैं ऑल्ट्रिज्म, आउट ऑफ ऑल्ट्रिज्म मतलब दूसरों की, दूसरों की मदद करने की भावना के लिए कई लोग वल्नरेबल एल्डरली पीपल्स की मदद करना चूज कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया ऑल्टर, ऑल्ट्रिज्म। ऑल्ट्रस, ऑल्टर से ही दूसरा वर्ड आपका बनता है ऑल्ट्रिस्टिक। ऑल्ट्रिस्टिक क्या हो जाता है? ये भी देखिए ऑल्टर से ही वर्ड बन रहा है। ऑल्टर का मतलब क्या हो गया? अदर, तो ऑल्ट्रिस्टिक मतलब क्या हो जाएगा? Interested in the welfare of others, जो दूसरों के विचार, दूसरों के बारे में केयर करे, दूसरों की खुशियों के बारे में केयर करे और दूसरों की नीड्स के बारे में केयर करे, उनके वेलफेयर में इंटरेस्टेड हो, उनके भले में इंटरेस्टेड हो, उसे कहेंगे ऑल्ट्रिस्टिक। तो ऑल्ट्रिस्टिक क्या हो जाता है आपका एडजेक्टिव। एग्जाम्पल के तौर, सिनोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हो बेनिफिशिएंट या फिर बेनेवोलेंट, ये दो आपके सिनोनिम हो जाते हैं। एंटोनिम्स जैसे हुआ आपका सेल्फ इंडल्जेंट या फिर सेल्फ सीकिंग, ये आपके एंटोनिम हो जाएंगे सेल्फ इंडल्जेंट या फिर सेल्फ सीकिंग। एग्जाम्पल के तौर पे आप याद कर सकते हो it was an entirely altruistic act, यानी कि यह पूरी तरीके से दूसरे की मदद की करने की भावना से किया गया कार्य था। तो ऑल्ट्रिस्टिक मतलब सभी को समझ में आ गया। ऑल्टर का मतलब हुआ अदर, ऑल्टर से पहला शब्द हमारा बना ऑल्ट्रिज्म मतलब दूसरों की मदद करना, ऑल्ट्रिस्टिक मतलब हो गया आपका interested in welfare of others. अब देखिए इसी से दूसरा शब्द आपका बनता है ऑल्टरनेट। तो ऑल्टरनेट मतलब क्या हो जाता है कि जैसे, आ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूं आपको ये वीडियोस ऑल्टरनेट डेज पर मिलेंगे, तो ऑल्टरनेट डेज पर मिलने का मतलब क्या हुआ? हैपनिंग और following one after the other regularly. क्या हुआ? Follow, happening, one after other regularly, यानी कि आज मिला है अब कल नहीं मिलेगा, फिर परसों मिलेगा।
दैट इज कॉल्ड आपका alternate. To take one, skip और स्किप वन एटसेट्रा, ठीक है। तो ऑल्टरनेट का मतलब क्या हुआ? अदर डे पर। क्या मतलब हुआ? अदर डे पर, ठीक है। तो हैपनिंग मीनिंग हो गया happening one after other regularly, ठीक है, उसे हम कहते हैं ऑल्टरनेट। सिनोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हो इंटरलेस या फिर इंटरपर्स, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो to make the appetizer you should alternate layers of, you should, uh, put alternate layers of tomatoes and cheese, यानी कि एपेटाइजर को बनाने के लिए आपको ऑल्टरनेट लेयर्स, यानी कि एक टोमेटो की लेयर, फिर चीज़ की, फिर टोमेटो और फिर चीज़, इस तरीके से आपको लेयर्स सेट करनी चाहिए। तो ऑल्टरनेट मतलब हुआ क्या हुआ, एक को ए, एक बार एक छोड़ के, ठीक। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला हो जाता है ऑल्टरनेटिव। जैसे कि अगर मैं कहूँ there is no alternative left, कोई भी ऑल्टरनेटिव नहीं बचा है, तो ऑल्टरनेटिव का मतलब क्या हो जाता है? ऑल्टर मतलब हो गया अदर, ऑल्टरनेटिव का मतलब हुआ कोई अदर चॉइस। क्या मतलब हुआ? अदर चॉइस, कोई अन्य चॉइस नहीं बची है। सिनोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हो चॉइस या फिर डिस्क्रिशन, और एंटोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हो ड्यूटी या फिर ऑब्लिगेशन, ठीक है। तो ये आपका ऑल्टरनेटिव का मतलब हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> एग्जाम्पल के तौर पे there is no alternative, we must cross the stream to reach our destination. हमारे पास कोई और चा-, चारा नहीं है, we will have to cross the stream, हमें उस न-, धारा को पार करना ही होगा डेस्टिनेशन पर पहुँचने के लिए। तो ऑल्टर का मतलब समझ में आया, ऑल्टर का मतलब क्या हुआ? अदर चॉइस, यानी कि जैसे ऑ-, ऑल्टर मतलब अदर, ऑल्टरनेटिव मतलब, अ, चॉइस, अन्य चॉइस, ठीक है, कोई और, अ, मौका। इसी तरीके से पहला अगला वर्ड हो जाता है ऑल्ट्रेशन। ऑल्ट्रेशन का मतलब क्या हो जाता है? ऑल्ट्रेशन का मतलब होता है कि आप ऑ-, ऑल्ट्रेशन करा रहे हैं, आप अपने कपड़ों में क्या करा रहे हैं? ऑल्ट्रेशन करा रहे हैं। तो ऑल्ट्रेशन का मतलब हो जाता है change to something that makes it different. क्या मतलब हुआ? Change to something that makes it different, ठीक है, a change to something that makes it different, जो कि उसे चेंज कर रहा है, जो उसे बदल रहा है, उसे हम कहते हैं ऑल्ट्रेशन। सिनोनिम्स के तौर पे आपका डिफरेंस हो गया या मॉडिफिकेशन हो गया। एंटोनिम हो जाएगा फिक्सेशन या स्टेबलाइजेशन, आप उसे फिक्स कर रहे हो, आप स्टेबलाइज कर रहे हो। तो ऑल्ट्रेशन मतलब जैसे आप कपड़ों में कराते हो, आप कपड़े खरीदते हो और अगर कपड़े का साइज थोड़ा कम ज़्यादा है तो आप उसे क्या कराते हो, उसमें ऑल्ट्रेशन कराते हो। वो क्या करता है, उसमें चेंज कर देता है, जिससे कि आप उसको, आपकी ड्रेस बेहतर दिखने लगती है, ठीक। ऑल्ट्रेशन मतलब समझ में आ गया। अगला शब्द हमारा ऑल्टर से ही बनता है, दैट इज ऑल्टरकेशन। ऑल्टरकेशन का मतलब क्या हो जाता है? ऑल्टरकेशन का मतलब हो जाता है अ नॉइजी आर्ग्यूमेंट और डिसएग्रीमेंट। क्या मीनिंग हो जाता है? अ नॉइजी आर्ग्यूमेंट और डिसएग्रीमेंट।
अ नॉइजी आर्ग्यूमेंट और डिसएग्रीमेंट, यानी कि किसी के साथ में विवाद होने को बोलेंगे ऑल्टरकेशन। जैसे कि मेरा उससे ऑल्टरकेशन हो गया यानी विवाद हो गया, झगड़ा हो गया, तो ऑल्टरकेशन मतलब हो जाता है वर्बल डुअल, यानी कि आपका किसी के साथ झगड़ा होना, उसे हम कहेंगे ऑल्टरकेशन। सिनोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हो डिसएग्रीमेंट या फिर डिस्प्यूट, और एंटोनिम्स हो जाता है आपका रिकॉन्सिलिएशन और एग्रीमेंट। एग्जाम्पल के तौर पे I had an altercation with the ticket collector, यानी कि मेरी टिकट कलेक्टर से बहस हो गई। तो ऑल्टरकेशन का मतलब एक तरीके से बहस हो गया, झगड़ा हो गया, लड़ाई, वर्बल यानी कि जो आप वर्बली लड़ाई होती है उसके लिए आता है ऑल्टरकेशन। ठीक है, अगला टर्म हमारा आता है alter that is other. Alter that is other का मतलब हो जाता है, ऑल्टर दैट इज अदर आपको पता है, इसी से मैंने आपको कल भी बताया था ये शब्द ऑल्टर ईगो। तो ऑल्टर का मतलब हो जाता है अदर और ईगो का मतलब होता है आई। तो मतलब हुआ वंस अदर सेल्फ। अब वंस अदर सेल्फ कौन होता है? वंस अदर सेल्फ आपका वो व्यक्ति होता है close friend who is like very like one's yourself. ठीक है, क्या हुआ, आ, इसका मतलब हो जाता है a close friend who is very like oneself. एक आपका ऐसा क्लोज फ्रेंड जो आपकी जैसा बहुत ज्यादा दिखता है, उसे हम क्या कहते हैं, ऑल्टर ईगो। तो ऑल्टर ईगो का मतलब समझ में आया। ऑल्टर ईगो किसे कहते हैं? आपका जैसे ऐसा मित्र, आपका वो मित्र जो कि आपके जैसे ही दिखता है, आपके जैसे ही सोचता है, आपके जैसे ही विचार रखता है, उसे कहेंगे ऑल्टर ईगो। यानी कि आप कह सकते हो बेस्ट फ्रेंड। सिनोनिम्स के तौर पे अमीगो या फिर बडी, और एंटोनिम्स के तौर पे एनिमी या फिर फो हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो the hero of the novel is clearly the author's alter ego. जो नॉवेल का हीरो है वो क्लियरली ऑथर का ऑल्टर ईगो है, यानी कि बिल्कुल ही उसके जैसा ही दिखने वाला व्यक्ति, मतलब जो नॉवेल का जो कैरेक्टर है वो बिल्कुल वैसा ही उन्होंने ड्रॉ बनाया हुआ है। Right down to his receding hair line and middle aged paunch. ठीक है, तो ये आपका वर्ड हो गया। यहाँ तक आपकी जो आपने ये, अ, पॉन्च का मतलब आप जान लीजिए, पॉन्च का मतलब हो जाता है आपका a fat stomach on a man, जो फैट स्टमक होता है, अ, उसी को हम कहते हैं आपका पॉन्च। ठीक है, चलिए, सो ये आपके आज के Session 2 के वर्ड्स थे। देखिए Session 2 में इन्होंने ज़्यादा वर्ड्स नहीं दिए हुए हैं, तो आज अग-, अभी तक हमने इसको कर लिया। अब Session 3 में काफ़ी शब्द होंगे, तो Session 3 तो हम लोग डिटेल में एक ही वीडियो में करेंगे। लेकिन आगे से हम क्या करेंगे, जो Session, अ, 1 एंड 2 होगा, जैसे आपका कल तो Session 3 होगा, तो Session 3 में तो ज़्यादा शब्द होंगे तो वो तो एक वीडियो में ही आएगा। लेकिन आगे से ये होगा कि हम Session 1 प्लस 2 पे एक वीडियो कर लेंगे और Session 3 पर अलग वीडियो कर लेंगे। ठीक है, ये मेरा विचार है, आप लोग अपना विचार कमेंट सेक्शन में जरूर दर्ज कराइएगा, क्योंकि आपका फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है और फीडबैक आप लोग कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। ठीक है, चलिए एक बार सारे वर्ड्स का रिवीजन कर लेते हैं और उसके बाद सेशन को वाइंड अप करते हैं। ऑल्टर मतलब अदर हुआ, ऑल्ट्रिज्म मतलब हुआ दूसरों की मदद करना, वेलफेयर करना, इस बात की पूरी फिलॉसफी। ऑल्ट्रिस्टिक जो इसका नेचर ऐसा हो, जो एडजेक्टिव है जो दूसरों की मदद करता हो। ऑल्टरनेट हो गया जो अलग एक के बाद एक दिन छोड़कर, उसके बाद आया ऑल्टरनेटिव मतलब कोई चॉइस, उसके बाद आया ऑल्टरेशन मतलब चेंज करना, ऑल्टरकेशन मतलब हुआ नॉइजी आर्ग्यूमेंट, लड़ाई होना, झगड़ा होना, ऑल्टर ईगो मतलब हो गया other self of one self. तो ये हमने सारे शब्द आज के देख लिए।
अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपको ये सेशन कैसा लगा, आपको इसमें कुछ चेंजेस चाहिए, आपके जो भी विचार हैं आप उन्हें दर्ज करा सकते हो। इस सेशन का पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा। Telegram चैनल का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में पिन मिलेगा, जहां आप अगर खुद से सर्च करना चाहते हैं तो सर्च कर सकते हैं एट amantrivedi. Telegram पर जाके सर्च करेंगे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओपन करेंगे तो भी आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा। वहां से Telegram चैनल आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मोर देन 10% डिस्काउंट के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो eight two double nine double one seven zero four two, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जहां पर आप मुझे मैसेज करके अगर अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। कौन-कौन से कोर्सेज हैं मैंने उसके बारे में जानकारी दे दी। आपको क्या करना है, आपको रेफरल कोड नोट करना है ए एम ए एन टी, जिससे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, so let's keep it till here. आशा करता हूँ ये सेशन समझ में आया होगा एंड, uh, निराश मत होइएगा क्योंकि सेशन 2 में आपको थोड़े कम शब्द मिले। That is not because of me, that is because of, because of that book. इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि किताब जरूर खरीद लीजिए, उससे आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ, कैसे पढ़ा रहा हूँ, क्यों पढ़ा रहा हूँ, तो बेहतर बेहतरी से आपको समझ में आएगा। किताब खरीदोगे तो आप भी रिलेट कर पाओगे इन सभी चीज़ों से। ठीक है, सेशन 2 में शब्द ही कम थे इसलिए हमारे इसमें कम शब्द मिले हैं। आगे से सेशन 1 एंड 2 एक साथ हो जाएगा तो उसमें आपको अच्छे शब्द मिल जाएंगे। ठीक है, चलो so let's keep it here. आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching, have a good day. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल सब्सक्राइब कर लो। और जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से कहा था, मुझे आप सभी लोगों का सहयोग चाहिए होगा, सपोर्ट चाहिए होगा, तो प्लीज़ वो बनाए रखिए, तो मैं आपके लिए इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूंगा। Thank you so much, have a good day, bye bye.